रामपुर के गाँव में एक आदमी पिल्ला पाल रहा है। एक दिन वह अकेले काम करने के लिए बाहर जाता है। कुत्ता इधर उधर घूम रहा है। गाँव के पास बाँध पर चला जाता है। एक पेड़ पर एक बैठा बंदर एक पिल्ले को चूस रहा है। वही रुक जाओ, तुम्हें पता है कि एक बड़ी औरत कहाँ भयानक होती है? जहाँ कई जंगली जानवर होते हैं, जानवर है और जैसे ही वे तुम्हें देखते हैं चले जाओ। वे मेरा कुछ नहीं कर सकते। उस गाँव के सभी लोग मुझे देखकर कांपते हैं। बच्चे और वयस्क केवल मुझे देखते हैं। भाग जाओ। किसी को भी हमारे घर में कदम रखने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है। ऐसी बात का डर? आराम से महिलाओं को देखो। हाँ, मेरी बात सुनो, दूर जाओ। क्या तुम मेरे बारे में नहीं जानते? मुझे अब और मत बताओ। मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। मैं जाऊँगा। यह कहकर वह चला जाता है। अब्बा को इतनी प्यास लगी है कि गला सूख जाता है और वह पानी भी नहीं है। यह सोचकर कुत्ता पानी की तलाश में एक तालाब में जाता है। पानी पीते पीते मगरमच्छ देखो। आहा, अब मुझे अच्छा खाना मिल सकता है। यह कहते हुए कुत्ता पिल्ले पर हमला कर देता है। पिल्ला अचानक डर जाता है। मैंने इसे खा दिया। मैं एक चुटकी में फंस गया हूँ, नहीं तो काम खत्म हो गया होता। इस जंगल में रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। घर जाओ। इतना कहकर वहाँ चले जाती है और कुछ दूर चली जाती है। शेर पिल्ले से मिलता है।
मेरे लिए ही आ रहे हो। दो दिन हुआ मैंने खाना नहीं खाया। तेरे को खा के मेरा भूख निकल जाएगा। आजा।
बारूद, अगर तुम सोचते हो कि तुम मगरमच्छ के बिल से निकलकर बच जाओगे तो तुम इस शेर के जाल में फंस जाओगे। कैसे क्या करें, यह शेर मुझे हिलाकर नहीं भगाएगा। कर पिल्ला दौड़ता है। लोमड़ी दूर से देख रही है, शेर भी देख रहा है। शिकार करता है, दूर तक शिकार करता है। अंत में पिल्ला एक घास में छिप जाता है।
अरे नहीं, मैं वहाँ गया था, मैं इसे वहाँ नहीं देखता।
शेर इधर उधर ढूंढता है जहाँ उसे उम्मीद नहीं थी, फिर वहाँ चला जाता है। फिर लोमड़ी ने कहा, ओहोना को अच्छा खाना मिला। शेर यहाँ से चला गया। अब तुरंत जाओ और उस पर आक्रमण करूँगा। कर सियार कुत्ते के पास जाता है। अचानक भाग के रास्ते में एक चीता आ जाता है। भाग और लोमड़ी के साथ वहाँ चीता यह कहता है, अरे अगर आपको लगता है कि मैं वहाँ नहीं हूँ तो क्या आप यह कहने आ रहे हैं कि यहाँ मैं नहीं हूँ? तुरंत चले जाओ।
मुझे खेद है कि मैंने आपको नोटिस नहीं किया। मैं जल्द ही यहाँ से जा रहा हूँ।
जाते समय लोमड़ी अपने मन में यही सोचती है,
अच्छा, मुझे लस्सी का खाना मिल गया और चीता ने उछलकर उसे पकाया। अगर चीता उसे नहीं खाता तो भी अपनी भूख मिटा लेता।
तो लोमड़ी चली जाती है। बाद कुत्ता ऐसा सोचता है,
बारूद मगरमच्छ से बचकर शेर की आँखों में जा गिरा और वहाँ से यहाँ आ गया। मेरा अब और जीना मुश्किल है। यह चीता मुझ पर हमला करेगा। आप अब कैसे हैं? अगर तुमने उस बंदर की बातें सुनी होती हो तुम्हें इतनी तकलीफ का सामना ना करना पड़ता। बंदर क्या कहा?
मैंने ना सुनकर बहुत बड़ी गलती की है। तेंदुआ कुत्ते के साथ, कोई पिल्ला यहाँ क्यों आया? फौरन यहाँ से निकल जाओ, घर जाओ।
मुझे डर था कि तुम मुझ पर हमला करोगे। तुमने मेरी जान का भीख मांगी।
इससे पहले कि मेरा मन कलंकित हो जाए, जाओ, नहीं तो काम खत्म हो जाएगा।
नहीं, मैं यहाँ से घर वापस जा रहा हूँ।
इस प्रकार कुत्ता घर लौट आता है। कोई भला वचन कहे, नहीं तो ऐसे ही अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। आप इस कहानी के माध्यम से जान सकते हैं।